नमस्कार साथियों, मेरे YouTube चैनल में आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है। साथियों, आज की हमारी वीडियो dbt से संबंधित है, क्योंकि अभिभावक आपके विद्यालय में आ रहे होंगे और वे आपसे पूछते हैं कि हमारे बच्चे के पैसे नहीं आए। ऐसी कंडीशन में आपको अभिभावकों को जवाब देना होता है कि आखिर उनके खाते में पैसे क्यों नहीं आए। तो इसके लिए मैं आपको एक तरीका बता रहा हूं, क्योंकि आपके विद्यालय में जो अध्ययनरत बच्चे हैं या छात्र है या छात्रा है, उनका dbt Status कैसे पता करें। अर्थात कई बार ऐसा होता है आपने दूसरा खाता दिया लेकिन उनके आधार कार्ड से दूसरा खाता जुड़ा हुआ है और वे उस खाते में देखते रहते हैं जो उन्होंने दिया हुआ है कि पैसा आया या नहीं आया, लेकिन वो पैसा किसी दूसरे खाते में चले जाता है। तो ऐसी कंडीशन में आपको dbt Status पता करना होगा कि आखिर क्या कंडीशन है, उनका पैसा क्यों नहीं आया और आया है तो दूसरे खाते में क्यों आया है। तो साथियों, आज की वीडियो को शुरू करने से पहले मैं आपको बता देना चाहता हूं, अगर आप चाहते हैं इस तरह की informative video आपको एक प्लेटफार्म पर मिले तो उसके लिए मैंने informative video व्हाट्सएप ग्रुप और informative वीडियो टेलीग्राम ग्रुप बनाए हुए हैं। आप चाहें तो मेरे ग्रुप से जुड़ सकते हैं। ग्रुप का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, जिस पे क्लिक करके आप मेरे ग्रुप से जुड़ सकते हैं। तो dbt Status पता करने के लिए आपको सबसे पहले अपने मोबाइल के क्रोम ब्राउज़र को ओपन करना होगा। मैंने क्रोम ब्राउज़र को ओपन कर लिया है और यहाँ पर आपको टाइप करना है एच टी टी पी, ये भी जरूरत नहीं है आपको, केवल आपको लिखना है W W W dot Prerna U P dot in. इसको आप लिखेंगे और लिखने के बाद इसको सर्च करेंगे। आप वैसे भी लिख सकते हैं W W W dot Prerna P R E R N A U P dot in. ऐसा लिखने के बाद आप इसको सर्च करेंगे तो इस तरह का पेज आपके सामने होगा। तो इसमें देखिए, आपको इसमें लॉगिन का ऑप्शन दिया है, यूजर नेम, पासवर्ड, यहाँ आपको कुछ नहीं करना है। आपको तीन लाइन दी गई हैं, इन तीन लाइन पे आपको टच करना है। देखिए तीन लाइन आपको दी गई है, यहाँ पर आपको टच करना है। जैसे ही आप यहाँ पे टच करेंगे तो देखिए आपके सामने ऑप्शन आ जाएगा teacher login new. Teacher login new पर आपको क्लिक करना है। यहाँ पे हमने क्लिक किया। क्लिक करने के बाद यहाँ पर देखिए टीचर साइन अप मांग रहा है, login for bank upload registered mobile number. तो यहाँ पर आपको बैंक अपलोड पे यहाँ पे इस तरह से टिक कर देना है और यहाँ पर आपका जो रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर है उसको आप टाइप कर देंगे। मैंने यहाँ पर इसको छिपा दिया है जिससे कि आप नंबर ना देख सकें। रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर रखेंगे और यहाँ पे वेरीफाई के ऑप्शन पे जाकर आप क्लिक कर देंगे। जैसे ही आप वेरीफाई के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो आपके सामने आ जाएगा सेंड ओटीपी। तो सेंड ओटीपी के ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है। तो इस पे आएगा OTP send successfully on your mobile. Okay पे क्लिक करेंगे और अपने मोबाइल को ओपन करके आप ओटीपी को देखेंगे क्या ओटीपी आपके सामने आया है। मैं यहाँ पे देखता हूँ, देखिए ये ये ओटीपी हमारा आ गया है फाइव फाइव सिक्स सिक्स। अब हम इसको उसमें फिलअप करेंगे फाइव फाइव सिक्स सिक्स। यहाँ पे फिलअप करने के बाद लॉगिन के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो ये आपसे कहेगा you are already login logged with another device. इस तरह का मैसेज आपके सामने आएगा। उसको आपको कुछ नहीं करना है, केवल आपको ओके करना है। उसके बाद फिर दोबारा एक ऑप्शन आएगा do you want to log out, उसके बाद फिर इस, आप इसे ओके कर दीजिए। उसके बाद फिर दोबारा से आएगा you have log out successfully, फिर ओके कर दीजिए। ओके करने के बाद फिर दोबारा एक आपके सामने मैसेज आएगा do you want to continue login, तो यहाँ पर भी आप ओके कर दीजिए। जैसे आप ओके करेंगे तो इस तरह का ऑप्शन आपके सामने आ जाएगा, student guardian bank Excel upload entry forms, April और जून की धनराशि का विवरण ही भरें, तो इस तरह की डिटेल आपके सामने आ जाएगी। देखिए आप इसको ऊपर तक स्क्रॉल करके देख लीजिए, इसमें काफ़ी कुछ दिया गया है। आधार ऑथेंटिकेशन, स्टूडेंट वेरिफिकेशन भी दिया हुआ है इसमें, स्टूडेंट वेरीफाइड और आधार ऑथेंटिकेशन, इस पर क्लिक करेंगे तो इसमें आपकी लिस्ट आ जाएगी, कितने बच्चे आपने वेरीफाइड हुए, कितने नहीं हुए, रिमेनिंग कितने हैं, ये सब आपके आ जाएंगे इसमें। देखिए तो यहाँ पर स्टूडेंट, देखिए स्टूडेंट डिलीट आपने जो किए हैं वो आपके आ जाएंगे, dbt के लिए कार्य चल रहा है, dbt कार्य चल रहा है, इस तरह की डिटेल आपके स्कूल की आ जाएगी। लेकिन आपको क्या करना है, यहाँ पे आप इससे बैक जाएंगे, बैक जाने के बाद देखिए सबसे ऊपर फिर तीन लाइन आपको दी गई हैं, उन तीन लाइन पे आपको टच करना है। ये आपको तीन लाइन दी गई हैं, इन पे आप दोबारा से टच कीजिए। कैसे मैं टच करता हूं तो देखिए इसमें कई चीज़ आ रही हैं। डायरेक्ट बेनिफिशियरी ट्रांसफ़र, विद्यालय स्तरीय उपभोग प्रमाण पत्र, new student registration analytics, new student verify and drop out, student seeded and payment analytics, month wise K G B V mid day. तो आपको या तो डायरेक्ट बेनिफिशियरी ट्रांसफर भी क्लिक करेंगे तो भी आपकी डिटेल आ जाएगी, वरना आप student seeded and payment analytics पे क्लिक करेंगे, यहाँ पर आप क्लिक करेंगे तो आपके सामने आपके स्कूल की डिटेल आ जाएगी, आपका यूडाइस कोड टोटल डिटेल आ जाएगी और इसमें आपके स्टूडेंट भी आ जाएंगे। देखिए स्टूडेंट आ गए हैं हमारे यहाँ पर। पहला स्टूडेंट है, सबसे पहला कॉलम स्टूडेंट नेम का है, उसके बाद स्टूडेंट की डेट ऑफ बर्थ का है, उसके बाद स्टूडेंट की क्लास है, उसके बाद स्टूडेंट का सीरियल नंबर है, उसके बाद फादर नेम है, मदर नेम है, उसके बाद गार्जियन नेम है और उसके बाद गार्जियन का आधार स्टेटस वेरीफाइड हुआ या नहीं, ये वेरीफाइड आ जाएगा। उसके बाद करंट स्टेटस, ये आपको देखना है करंट स्टेटस क्या है। Payment done marked by PFMS। देखिए पेमेंट डन, सब में पेमेंट डन आ रहा है। पेमेंट अगर सक्सेसफुली है, पेमेंट स्टेटस, करंट स्टेटस और पेमेंट स्टेटस इसको आप देख लेते हैं। पेमेंट सक्सेसफुल, पेमेंट सक्सेसफुल, उसके बाद पेमेंट अकाउंट नंबर, किस अकाउंट नंबर में पेमेंट आया है, तो ये अकाउंट नंबर आप नोट कर लीजिए और उनको बता दीजिए आपके इस अकाउंट में पैसा आया है। इस नाम का अगर आपका कोई भी अकाउंट है वहां पर जाकर आप चेक कर लीजिए। और कुछ बच्चे ऐसे हैं जिनका पेमेंट नहीं आया तो उसकी डिटेल भी इसमें होंगी। जैसे ये बच्चा है, ये देखिए ये मुस्कान बच्चा है, कक्षा तीन का बच्चा है। क्यों इसका पेमेंट क्यों नहीं आया? क्योंकि ये न्यू स्टूडेंट था, इसमें थोड़ा टाइम लगेगा, इसके दोबारा से करना होगा, तो इसका पेमेंट नहीं आया। तो इस तरह से, और जिसका नहीं आया तो उसमें रीज़न भी दिया हुआ है कि किस कारणवश इनका पेमेंट नहीं आया है। तो इस तरह से आप चेक करके उन्हें बता दीजिए कि इस खाते नंबर में उनका पेमेंट आया है। तो इसमें आपको पूरी डिटेल मिलेगी। अगर किसी का पेमेंट नहीं आया है तो उसमें रीज़न लिखा होगा, करंट स्टेटस में न्यू स्टूडेंट है या और कोई रीज़न है, तो ये सभी आपको रीज़न मिलेंगे। क्योंकि हमारे यहाँ न्यू स्टूडेंट का ही पेमेंट नहीं आया है तो इसलिए इसमें न्यू स्टूडेंट दिखा रहा है, आपके यहाँ और कुछ दिखाएगा तो आप उसका पेमेंट अकाउंट नंबर आप उसको बता सकते हैं। तो साथियों आज की वीडियो में इतना ही। आपको यह वीडियो कैसी लगी? अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और वीडियो पे कमेंट्स करें। इसके साथ साथ आपको और डिटेल भी आप इसमें देख सकते हैं। New student, new student registration analytics, कितने स्टूडेंट आपने वेरीफाई किए, कितने ड्रॉप आउट किए, ये भी आप इसमें चेक कर सकते हैं। देखिए इसमें दे रखा है न्यू स्टूडेंट वेरीफाई और ड्रॉप आउट आपने क्या किया उसके बारे में, old student name as Prerna, Aadhaar verify का स्टेटस में दे रखा है, कौन सा आपने डिलीट किया वो भी आपको पता चल जाएगा। तो इस तरह से आप देख सकते हैं। इसमें आप जैसे इसमें देखेंगे बार बार कई चीज़ें इसमें आपको नज़र आएंगी, तो इनको आप आसानी से देख सकते हैं। तो साथियों आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।